खुपाल में अधिकारी और करमचारी आने जाने के समय को लेकर सामाने प्रशासन विभाग अब सक्त हो गया है। खुपाल में जाने के समय का खास ध्यान रखना होगा। ताकि सरकारी अधिकारी करमचारी दफ्तर में काम में हिला हवाली ना कर सके वहाँ अपने काम के लिए पहुँच रहे आम नागरिक को इस कोताही की कीमत ना चुकानी पड़े। इसके लिए ये विभाग ने सक्त कदम उठाते हुए करमचारीों को आफिस पे रहने के निर्देश दिये हैं। बकाईदा विभाग की ओर से पत्र भी जारी किया गया है। साफ साफ लिखा गया है कि दस से शाम छे बजे तक आफिस के अंदर ही रहें। तो आफिस की टाइमिंग्स का विशेश तोड़ पर ध्यान रखना होगा। चाहे फिर वो कर्मचारी हो, चाहे वो अधिकारी हो। सुबह दस बजे दफ्तर पहुँचना होगा और शाम छे बजे तक दफ्तर के अंदर ही रहना होगा। अब कोई हिला हवाली, बहाने बाजी या कोता ही नहीं चलेगी, बददाश्ट नहीं किर्द की जाएगी। सामाने प्रशासने भाग ने इसको लेकर ये पत्र भी जारी कर दिया है, जो आप TV स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। बिलकुल बिलकुल देखे निश्चेत तोर पर जिस तरीके से लगातार सरकार को इस तकायते मिल लेती के सरकारी अधिकारी करमचारी जो है वो आफिस में आने में और जाने में हीला हवाली बरत रहे हैं। समय से पर ओपिस नहीं पहुंच रहे हैं और लंच टाइम में भी जहादेर तक बहार रहते हैं और साम को पाज अच्छे वज़े तक का नियत समय होता लेकिन कई लोग ऐसे होते हैं जो पाज से साड़े पाज की बीच में दफतर छोड़ देते हैं जिससे कई जो का लोग हैं सुबह 10 बजे से लिकर साम 6 बजे तक जो सरकारी दफतरों का समय नियत किया गया है उस दोरान अधिकारी करमचारी मौजूद रहें साथ तोर पर पत्र में लिखा गया है कि कोसिस करें कि आप समय के पहले जो है वो दफतर पहुंचे ताकि जो भी लोग आपके दफतर में क खिलाब करवाई की जा सकती है जी बहुत शुक्रेश अलेंदर आपका इस पूरी बातचीत के लिए तो करमचारियों को समय के अंदर आफिस में रहना पड़ेगा और किसी भी तरह की हिलावाली बरदाश नहीं की जाएगी अगले बढ़ते हैं बाश्योपुर के कर लेते ह देहार थाना शेतर के विठलपुर गाओं का मामला है यहां के लोग जो स्थानी लोग हैं उन्होंने जमीन पर खेती का हमाला दिया जबकि यह जमीन सुन्डी गाओं के विस्थापितों को देने के लिए यहां पर टीम पहुंची हुई थी प्रशास्निक टीम थी पुलिस था सुन्डी गाहों के विस्थापित जिनने यहां पर बसाना था उन्हें जमीन देनी थी लेकिन विठलपुर गाओं के लोगों ने हंगामा कर दिया। कहते वे कि इस जमीन पर वो खेती करते हैं और ऐसे में यहां ग्रामीरों की ओर से पुलिस टीम पर पिशास्थिक टीम पर पत्राव भी किया गया खबर मुरेना से है जहां गौवंश की हत्या के आरोपियों के घर पर पुलिस का आक्शन हुआ है पुलिस बल ने दो आरोपियों के घर पर पीला पंजा याने की बुल्डोजर चलाया और अवैर तरीके से बनाये गए मकान को जमिदोस कर दिया बताया जा रहा है कि दोनों आरोपियों के घरों से प्रतिवन्दित मास भी मिला था दोनों आरोपी गौवन्श की हत्याकर धौलपूर लेकर जाने की कोशिश कर रहे थे इस मामले में कुल 9 लोगों को आरोपी बनाया गया तो जिसमें 5 लोगों की गिरफ़तारी हो शुखी है जबर्पूर में बेरहम बहू का CCTV फुटेज सामने आया है बहू सास पर थप पर बरसाते दिख रही है सास इसके बाद गेट से निकल जाती है ये वीडियो तब आया है जब कल ही बिलासपूर हाई कोट ने माता पिता की देखबाल का दाइतपूर बेटे का है इसे लेकर फैसला सुनाया है लेकिन कई घर ऐसे हैं जहां बुजर्ग माता पिता के साथ बचसलूकी की जाती है जबलपूर के सुदामानगर का ये मामला है आरोपह की बेटा गौतम विश्वकर्मा और बहु करुना कई साल से मां से मारपीट कर रहे है उधर एसपी ने मामले में ठाने को निर्देश दिये हैं साथी परिवार की काउंसलिंग कराने की बाद भी कही है तो CCTV फुटेज आपके TV स्क्रीन पर आप देख पा रहे हैं जहां बुजर्ग महिला के साथ बहु लड़ते हुए जगरते हुए और हाथ उठाते हुए साफ साफ देखी जा सकती है कुछ लोग वहां मवजूद हैं बच्चे भी है जो बीज बचाव करने की कोशिश कर रहे हैं यहां पर देखी किस तरह से यह महिला आके बढ़ते हैं बुजर्ग महिला पर थपर बरसाना शुरू कर देती है छोटे छोटे बच्चों के सामने इस तरह से यह सलूक बुजर्ग महिला के साथ किया जा रहा है वजा क्या थी विवात क्या है क्यूं इस तरह से इस घर में यह कलह बनी हुई है इसको लेकर अब परिवार के लोगों की काउंसलिंग कराने की बात पुलिस की ओर से कही गई है तो बहु का नाम करुना है लेकिन यहां जो हरकते हैं वो नाम के एकदम विपुरीत पज़र आ रही है पस्वीरे आपको दिखा रहे हैं यह सीजी टीवी फूटेज सामने आया है जावलपूर से एक बुजोर्ग महिला की इस तरह के सिकायत आई है थाना प्रभारी मदल महान को रिडेशित किया है कि सबसे बले वो अपने इस्तर पर सुने यहां पर पुली सदिक्षक कारेला में भी एक आलंबन साखा है वहां पर भी बुलाकर इनकी काउंसलिंग कराई जाएगी और किसी भी तरह कोई भी परिवार किसी बुजोर्ग को तंग ना करे ऐसा सुनिश्चित किया जाएगा वो बेटे बहु पर ही आरोप लगा रहे है और इस मामले का निज़ा करन उसको सुरक्षित घर पहुंचाया जाएगा चतरपुर में निज़ 18 की खबर का बड़ा असर हुआ है बंदू की नोक पर युवक के कपड़े उतार कर मारपीट करने की मामले में पुलिस थे तीन आरोपियों पर मामला दर्ज कर लिया है इतना ही नहीं मामले में दो आरोपियों की गरफतारी भी हो गई है आरोपियों की कबजे से एक देशी कट्टा और एक पिस्टल भी बरामत किया गया है मामले की गंभीरता को देखते हुए एस्टी ने कहा है कि आरोपियों की खिलाफ सक्त कारवाई की जाएगी उसमें दथकाल कारवाई की गई है वीडियो में इस प्रकार से प्रदर्शित हो रहा है कि दो लोग मिलकर के एक व्यक्ति की मार्पीट कर रहे है और एक व्यक्ति वीडियो बना रहा है तो तचकाल संग्यान लेते हुए उस प्रकारण में दो लोगों को अरेस्ट कर लिया गया है परियादी जिस प्रिकार से घटनगरम बता रहे हैं वो साधार पर काई महीं की जा रही है और सक्ट से सक्ट वैदानिक करवई सारे आरूपियों की विरुद्ध की जाएगी और अब राजधानी भोपाल में दबंगो की कूर्टा की तस्वीर आपको दिखाते हैं जहां दबंगो ने किवग को बीच सड़क पर दोड़ा दोड़ा कर उसकी पिटाई की हद तो तब हो गई जब उसकी कपड़े तक उतरवा दिये गए अब पिटाई का ये विडियो साम कर रहे हैं मारपीट कर रहे हैं इतना ही नहीं उसके कपड़े तक उतरवा दिये गए और फिर बकाइदा अपने इस मारपीट का विडियो भी बनवाया गया बिलासपुर में बुल्डोजर पर पत्राव हुआ है अतिकरमन हटा रहे है बुल्डोजर पर पत्राव किया गया कुछ लोग कारवाई से नाराज है पुलिस ने मौके से लोगों को खदेर दिया छे दिन से चल रही है अतिकरमन दस्ते की कारवाई अब सामने पर देखा चूटें लेकिन दूस्टों पर चूटें लेकिन जब बुल्डोजर की कारवाई यहां पर शुरू हुई तो उस पर पत्राफ कर दिया गया जो स्थाने लोग हैं कुछ लोग को कारवाई से नाराज बताए जा रहे हैं पुलिस से नाराज लोगो को यहां से खदेड दिया वो लगबस 742 मकानों को तोड़ने के लिए वहां मेला पारा पहुंची थी उसी दावरान कुछ अग्याद लोगों ने जो जेसी बी है जिसे बुल्डोजर कहा जा रहा है उस पर पत्राव कर दिया और पत्राव के दावरान जो जेसी बी के जो कांच है वो छतिग्रस हुए इसके सांथ ही कुछ लोगों को चोटे भी आई है फिलाल वहां मौके पर जो है सरकंड़ पुलिस थी और जैसे ही ऐसी घटना निर्मित हुई उसके बाद जो पुलिस बल पाती लोग थे उनको दोडाया गया और इस खाला की ये कहा जा रहा है कि ये वो लोग थे इनको मकान नहीं दिया गया है जो बिछले कई दिनों से दुकान मकान की मांग कर रहे हैं और इनका जो अबंटन प्रक्रिया में, इनका सूची में नाम नहीं था लियाज ये लगतार प्रशासन से निगम प्रशासन से ये मांग कर रहे हैं कि इनको मकान दिया जाए यही अनुमान लगा जा रहा है कि ये वो लोग ही हो सकते हैं जिनको मकान ने मिला फिलाहल पुलिस जाज कर रही है और अतिकरवान की जो कारवाई है वो आगे भी जारी र केस में तीन आरोपी पुलिस के खत्थे चड़े हैं एक आरोपी अभी भी फरार है गिरफ्त में आए आरोपियों से पूठतार जा रहा है तीम जो पकड़े गए हैं उनसे पूठतार की जा रही है मामला बासा तारखेड़े का है कि सुबा है लोगों ने जो बृतक पक्ष के दो रड़के हैं उनको बासा के पास रोड पर उनका वेट किया और उनको वहां पर गोलियों से उनकी हत्या कर दी गोली चला कर उसके बाद ही अंदर गाउं भी गए जहां पर बृतक पक्ष का परिवार का घर है उनके घर के सरस् शुकर्वा है उसकी भी बोली मार के अंतर की खबरे लगातार जा रही है यहां रुकरे एक छोटे से ब्रेक के लिए कि रोकी बेतन व्रिद्धी स्वच्छ भारत मिशन में लापरवाही वरत्रें पर हुई कारवाई कुंडगाउं से रामडला दर्शन के लिए तिरपन शधालू आयुध्या रवाना हुए विधाय को सेंडिये ने हरी जंडी दिखा कर बसों को खिया रवाना गर्यबन में तालाप की सपाई को लेकर प्रदेशन ग्रामेडों ने खुला मोचा सरपंच सचीप के खिलाफ किया प्रदेशन जश्पुर जिले में हाथियों का उत्पार जहारी हाथियों के दल से दलने फजल को रॉंदा फजल को हाथियों की जुणने किया बरबाद 32 जिलो में बारिश कलर्ट प्रिदिश में बढ़ीगी वर्षक की गतिए। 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 बस्तर में आप राधिक तत्वों के खिलाफ बड़ एक्शन अवेद शराफ गांजार नक्स्चिली दबाओं पर एक्शन एस्पी ने सभी थानेदारों को दिया सक्ष नर्टेश। कोर्मा में चाल पोनोग्राफी मामने में युवग रफ्टा रस्लील वीडियो बना कर सोचल मीडिया पर किया अप्डेश। अंभिकापुर में भाई ने भाई पर किया हमला हमले में बड़े भाई की मौत हुश्वटे भाई को देर से आने पर लगाई थी पटकार। कांकेर में तेंदु अदिखने से देशत शेहर से लगे डुमाली की पहाडी में दिखाते लुआ कुछ दिन पहले एक बज़ुर्ग महला पर किया था हमला। कुणडगाउं से रामरला दर्शन के लिए तिरपन शधालू आयुध्या रवाना हुए विधाय को सेंडिये ने हरी जंडी दिखा कर बसों को खेया रवाना। गर्यबन में तालाप की सपाई को लेकर प्रदेशन ग्रामरों ने खुला मोचा सरपंच सचीप के खिलाफ किया प्रदेशन। पानी की कमी को देखते हुए बियस पे ने लिया फैसला। जराशे में मैं जठा इस दिन का पानी शेश। प्रदेश में मौनसुन हुआ पूरे तरीके से एक्टिव प्रदेश के 32 जिलों में बारिश कलर्ट प्रदेश में बढ़ेगी वर्षक की गतिए। धमतरी में तंतर मंतर की आड में लाखों की ठकी करने वाले गिरफतार ठकी 14 लोगों से की थी 11,50,000 की ठकी। बल्डापुर में गलब व्यपारी ने 12 लोगों के साथ की धुकदरी धुकदरी के बाद हुआ फरार, रामानुजगंज पुलस मामले की जाट पे जुटी। बिलासपूर शराब दुकान पथराओं मामले में साथ लोग गिरफतार, पुलस में चार युप्ती समेच साथ लोगों को गिरफतार किया पथराओं को भीडियो हुआ थावार। धमतरी के दानी टोला शराब भट्टी में हुई मारपीच, शराब पिलाने के दुरान मारपीच हुई कोटवाली थानक छेतर की घटना। दंते बाड़म में जमीन विवाद में आंगन बारी कार्करता की हत्या, चाचा चची दे भाई नहीं की हत्या, परी जरों ने कलेक्टर को सौपग्या पर। नकसलियों के पास नकली नोट मिलने पर पूलिस सलर्ट हुई सभी पूलिस सर्दिक्षकों को बस्तर आईजी ने विया निरदेश, नकसलियों के गिरफटार होने पर पूलिस करेगी पूछताच। दुर्ग में रिटायर्ड पूलिस कर्मी के बेटे ने लगाई फासी घटना का कारण अज्यात भिलाई नगर पूलिस स्थानत शेतर का मावना। बल्ड़ाम पूर में प्रिशान होकर एक शक्स ने जहर खा लिया प्राइविट बाइंक के ऑफस में ही शक्स ने जहर खाया इलाज के लिए जिला स्पताल में भर्ती करायी गया है यह बकान इर्मान के लिए इस शक्स ने लोन अपलाई किया हुआ था दसावेस सही होने के बाद भी लोन नहीं मिला लोन के भरोसे ये शक्त सामान कलित आया सिटी कोट वाली पुलिस अब मामने की जांच कर देने है पाईजार घानावाला मरीज आया है जिसने बताया कि सुपरीमू बेंग फाइनेस बेंग से मैंने तीन लाग चुबरेल सी हजार फाइनेस कराया था जिसकी किस्ट मिलना था मुझे तीन किस्तों में तो उस चक्तर उस वरों से मैंने मकान वानाने के लिए लोहा गिट्टी रेद समान उदार ले लिया था इसके मुझे पैसे देने हैं लेकिन बेंग वाले अभी तक एक मुझे किस्त नहीं दी उससे परेसान होकर मैंने आज फाइनेस बेंग में सलपास की एग गोली धाली थी इससे मुझे बेंग वाले इलाजेतों अस्पताल लाएं पैंडरा में एक लड़की की हत्या से संसरी मच गई गोरिला में दिन दहारे लड़की की हत्या की गई गोरिला स्टेट बैंक के सामने ये वारदात हुई पूरी वारदात वहां लगे सिसी टीवी में रिकॉर्ड हो गई है तो दिन दहारे लड़की का कतल यहां कर दिया गया पेंडरा की ये वारदात है अब पुलिस मामले को इन्वस्टिगेट कर रही है अगली खबर भिलाई से है जहां दो पक्षों में विवाद के बाद गोली चल गई विवाद में दो युवा गंभी रूप से घायर हो हैं बिलाई के गलोब चौक के घटना है बिलाई नगर पुलिस मामले की जाच कर रही है